बिस्मिल्ला रह्माने रहें डियर स्टी स्टुडेंट्स आज हम बात करते हैं चप्टर नमबर फॉर में सेल वाल पर सेल वाल वाल टॉपिक हमने शौट क्वेस्टन्स और लॉंग दोनों के अतबार से याद करना है लेकिन जारा कर ये शौट क्वेस्टन्स के में तो सबसे सब्सक्राइब करते हैं सेल वाल को इस दा आउटर मोस्ट बाउंडरी ओफ सेल अगर देखा जाए तो सेल वाल पाई जाती है अलजी में और इसी तरह से हम कहते हैं प्लार्स में एक्जिस्ट करती है फिर हम कहते हैं सेल वाल इस ओसो फाउनिंग दा फंजाई एंड बैक्टिरिया मीन्स दा प्रो केरियोर्स तो ये कुछ प्रोडिस्का में भी वाइजाती है तो देखा जाए जो एलजी और प्लार्स में सेल वाल है इसको हम कहते हैं इस फांड ओफ ऐसेल बनती है और इसी ही तरह से अगर दिखा जाए फंजाई में तो सेल वाल इस फांड ओपक अपक्टिरिया केंटेंज दा सैल बोड़ इस मेड बाई पैप्टाइडो गलाइकेंज इस पैप्टाइडो गलाइकेंज आर दा पॉलीमर ऑफ गुलुकोज एड अमाइनो एसेड़ काइटन इस पॉलीमर ऑफ गुलुकोज और इसके बाद अगर हम देखें तो को सेल जॉल के स्ट्रॉक्चरल पॉइंट ऑफ व्यू से या डिवेल्पमेंट के से स्ट्रॉक्चरल में वाल को हम डिवाइड करते हैं तू मेजर पार्ट में वान इस दा प्राइमरी वाल and second one is the secondary wall और हम देखें तो primary wall जो है इसको क्या कहेंगे it is the wall that is thin and elastic जब के ऐसी cell wall जो के थिक हो and hard हो ऐसी cell wall कहलाईगी it is the secondary wall और हम देखते है फर्स्ट ली डिवेल्प वॉल इस दा प्राइमरी वॉल और सेकंडरी डिवेल्प वॉल इस दा सेकंडरी डिवेल्प वॉल इस दा सेकंडरी वॉल और अगर हम देखें तो primary wall में पाए जाते हैं cellulose और कि इसी ही तरहां से प्राइम्वरी ओल में हैमी सेल्लोज पाए जाते हैं है हमी सेल्लोज आगा शौटर चेंज और लॉगर चेंज दोग दा सेल्लोज फाइबर मेड बाइ ग्लुकोज मोलिकूल इन सिमिलर वे इसे केंडरी ओल कंटें लॉंग चेंज ऑफ देपोजिशन ओफ लिगनी एंड वैक्सेज एंड अदर मिनरल्ज दैट मीक्स दा सेल्वॉल हार्ड हम देखे हैं के लिगनीन वैक्सेज सिब्रीन और इस तरह के मुटलिफ कंपॉंड सेल्वाल को जो कैस्केंडरी वाला इसको हार्ड बना लेते हैं और फिर देखा जाए तो हम यह कहते हैं के थर्ड एक स्ट्रक्टरल कॉंपोरेंट है इसको हम नाम देंगे इपिस दा मिदल मेला नीडल लमेला इस फाउंड बिट्वीन रिटीज पाउंड वीन इस ऑफाउंड बिट्वीन तो इसको हम कहते हैं इट कंटेंज को आपस में एक दूसरे के साथ अटेच करते हैं पैक्टीन लाइप कंपाउंड और कुछ मिडर्ल पाए जाते हैं इस मिडल नमेला वाले पोर्शन में और इसी तरह से अगर हम देखें के कुछ पॉइंट्स पर सेल बॉल इसकांटिनुवस होती है इसको हम कहते हैं इस दा प्लास्मो डस्मेटा at some points cell wall is a discontinuous are the pores pores in a cell wall by which the cytoplasm of adjacent cells are connected so such type of the pores are card plasmo decimata तो इस तरह से यह सेल वाल का structure complete हुआ अगर हम देखें तो इसकी composition के इतबार से cell wall is found by क्रिस क्रोस arrangement of the cellulose fiber यानि अगर हम देखें तो composition में cellulose arrange in the cellulose fibers arranged in क्रिस क्रोस मैनर के क्रिस क्रोस मैनर में cellulose के fiber arrange होते हैं suppose कि यह कुछ फाइबर है cellulose के तो नेस्ट लेयर के जो fibers होंगे वो इसके 90 अगल पर आ जाएंगे तो इस तरह से यह fibers की जो arrangement this is called the criss-cross arrangement of the fibers हम इने कहते हैं क्रिस क्रोस अरेंज्ड क्रिस क्रोस सेल्लोस फाइबर्स तो इस तरह से सेल वाल में हार्डनिंग और स्ट्रेंथ होती है सेल्लोस के फाइबर्स की क्रिस क्रोस arrangement की वज़ा से अब इसके बाद में बात करते हैं what are the functions of cell wall हम कहते हैं cell wall के functions क्या है तो नंबर वान हम देखते हैं maintain the cell shape cell wall cell की shape को determine करती है और इसी तरह से हम हम देते हैं के cell wall cell wall is prevent prevent the cell from osmotic lysis means due to the pressure of the vacuole cell wall can prevent the brushing of the plant cell तो इस तरह से हम कहते हैं के cell wall plant के cell को osmotic license से बचने का भी role play करती है और cell of plant body और इसी तरह से हम कहते हैं के cell wall is dead cell wall is dead and it is not a barrier it is not acting as barrier for transport of water minerals and gases like carbon dioxide and oxygen तो इस तरह